बहुत समय पहले एक नदी में तीन मचलियां रहती थी. यद्यपी उन मचलियों में बहुत अच्छी दोस्ती थी, लेकिन जिंदगी को लेकर उन सबका नजरिया अलग-अलग था. पहली मचली, कोई समस्या सामने आने पर उससे निपटने में भरोसा करती थी. दूसरी मचली का मानना था कि हमेशा बुद्धिमानी का परिचे देना चाहिए और मुसीबत सिर पर आने का इंतजार करने की बजाए समय रहते उससे निपटने का उपाई कर लेना चाहिए. तीसरी मचली का मानना था कि प्रयास करने से कुछ नहीं होता. होता वही है, जो भाग्य में लिखा होता है. एक दिन तीनों मचलीया नदी में तैर रही थी. तभी उन्होंने नदी के तठ पर बैठे दो मचुआरों को आपस में बात करते हुए देखा. उनकी बाते सुनने के लिए वे. तीनों तैरती हुई. तर्ट के समीप पहुँच गई. एक मचुआरे ने कहा, इस नदी में मचलीयों की कमी नहीं है. अगर हम इन मचलीयों को पकड़ कर बजार में बेचें, तो अच्छा. मुनाफा कमा सकते हैं. छोटे तालाब में अब ज्यादा मचलीया न गुरुस ताय. यह आवाज दूसरे मचुआरे की थी. हम कल से ही यहाँ पर मचलीया पकड़ना शुरू कर देंगे. लगता है अब हमारे पास धन की कोई कमी नहीं रहेगी. हमारी किस्मत अच्छी थी जो हम इस थान पर आ पहुँचे. मचुआरों का वारतालाब सुनकर द अपनी सहेलियों से कहा, सहेलियों, मैं समझती. मूंकी हमें ये जगह छोड़कर किसी सुरक्षित जगह पर चले जाना चाहिए. यहाँ पर हमारा जीवन खत्रे में है. इस पर पहली मचली ने कहा, अभी तो ये लोग सिर्फ बातें कर रहे हैं. जब ये जाल वगेरह लेकर हमें पकड़ने के लिए आ जाएंगे, तब देखी जाएगी. अभी से हम लोग परेशान क्यूं हो? तीसरी मचली बोली, होना तो वही है जो भाग्य में लिखा है. इसलिए कश्ट करने से क्या फाइदा? हमें व्यर्थ में परेशान नहीं होना चाहिए. वैसे भी हमारे प पुष्टैनी जगह है. दूसरी मचली ने एक बार फिर उन्हें समझाने की कोशिश की, माना कि यह हमारी पुष्टैनी जगह है. लेकिन यहां रहकर जान बूच कर अपनी जान मुश्किल में डाल. लेना कहां की बुद्धि मत्ता है? तुम लोग जरा इस बात पर फिर से विचार करो तब तक मैं नदी की दूसरी मचलीयों को इस बारे में बता कर आती हूं. दूसरी मचली के खूद. समझाने के बाद भी पहली और तीसरी मचली के कानों पर जू तक नहीं रहेंगी. लेकिन दूसरी मचली अपनी जान मुश्किल में डाल देने के लिए तैयार उसने उन दोनों मचलियों को नमसकार किया और नदी की कुछ अन्य मचलियों के साथ खुद नदी की किसी और जगह पर चली गई। अगली सुबह मचुवारे उस जगह पर आकर मचलियां पकड़ने लगे। बचने कीलाख कोशिश करने के बाद भी पहली और तीसरी मचलियां उनके जाल में फास गई लेकिन पकड़े जाने के बाद भी पहली महली ने हिम्मत नहीं हारी थी उसके दिमाग में मच्छुआरों से बचने का एक नायाब विचार आया जब मच्छुवारे मच्छियों को जाल से बाहर निकाल रहे थे तब वह इस तरह लेट गई जैसे मर गई हो उसे मरा हुआ समझ कर मच्छुवारों ने उसे फिर से नदी में फेक दिया क्यूंकि मरी मच्छिय का उनके लिए कोई उपयोग नहीं था पहली मच्छी तुरंत वहां से भाग निकली उधर तीसरी मच्छी जाल में पकड़ी जाते ही हिम्मत हार बैठी थी उसने जाल से निकल कर भागने की भी कोई कोशिश नहीं को जाल में पकड़े जाते ही उसने जीवन की आस छोड़ दी थी वह सोच रही थी, मैंने, कभी सोचा तक नहीं था कि मेरा जीवन इस तरह समाप्थ हो जाएगा अगर मैंने अपनी सहेली की बात पर ध्यान दिया होता, तो आज मैं यहां इस तरह न मर रही होती मगर अब वह कुछ भी नहीं कर सकती थी इस प्रकार पहली और दूसरी मचली ने अपनी होशियारी से जान बचाली, जबकि तीसरी मचली अपनी बेवकुफी की वजह से ही मृत्यू को प्राप्त हुई शिक्षा, हमें दूरदर्शी और बुद्धिमान बनना चाहिए